season six के episode वन की शुरुआत में एक नरेटिंग वॉइस बताती है कि शियावेन के थ्री ईयर के एग्रीमेंट को कंप्लीट करने के बाद यूनान सेठ के साथ उसकी एक भयानक फाइट हुई थी, जिसके कारण उसे जामा एम्पायर छोड़कर जाना पड़ा और उसे इस फाइट के बाद फील हुआ कि मुझे अपने प्यार करने वालों को बचाने के लिए और पावरफुल होना होगा। तो उसकी अगली डेस्टिनेशन कैनान कॉलेज होती है, जहाँ वह अपनी ट्रेनिंग करेगा। और अब हम देखेंगे शियावेन की एक न्यू जर्नी को, जिसमें ये कैसे कैसे चैलेंज फेस करता है। तो हम अब हम देखते हैं शियावेन की सिस्टर जुनर को, जिसके पास वही शैडो मैन लिंग लॉग आया होता है, जिसने शियावेन के साथ यूनलान सेक्ट के खिलाफ फाइट की थी। तो जुनर लिंग लॉग से पूछती है कि शियावेन गामा एम्पायर से जाने के बाद कैसा है, वह ठीक तो है? तो लिंग लॉग कहता है कि वो ठीक है और क्वीन medusa भी उसकी रक्षा कर रही है। इसे सुनकर जुनर बहुत ही खुश होती है और कहती है कि शियावेन जल्दी ही पावरफुल होकर आएगा और उसे आने वाले समय में कोई भी अंडरस्टिमेट नहीं करेगा। जब तक वो आएगा मैं उसका वेट करूंगी। तभी लिंग लॉग अपने मन में कहने लगता है, शियावेन तुम्हें प्रिंसेस के लिए पावरफुल होकर आना होगा, वो तुम्हारा इंतजार कर रही है। फिर प्रिंसेस लिंग लॉग से पूछती है कि वो अब कहाँ जा रहा है, तो वो बताता है कि वो अब कैनान कॉलेज जा रहा है। तो इसे सुनकर वो खुश हो जाती है और कहती है, तुम एल्डर निंग के पास जाओ और उनसे कहो कि शियावेन की अच्छी तरह रहने की व्यवस्था कर दे केनान कॉलेज में और उसे प्रोटेक्ट भी करे। तुम छिप कर रहना, तुम उस कॉलेज में तब तक मत जाना जब तक शियावेन को ज्यादा जरूरत नहीं पड़े। जिस पर लिंग लोग वहां से चला जाता है और जुनर उस जगह से नीचे आने लगती है और उसे रास्ते में एक डिसाइबल मिलता है जो उससे कुछ कहने की कोशिश करता है, पर जुनर उसे अवॉइड करके आगे चली जाती है। इससे उसे बहुत दुख होता है। तभी जूनर वहां एक लड़की मिलती है जो उसकी मेंटर होती है और उससे कहती है कि तुम्हें पता है कि कॉलेज के एडवांस कंपटीशन आ रहे हैं, तुम्हें उनमें पार्ट लेना होगा। लास्ट ईयर तुमने उसे छोड़ दिया था। तो जुनर कहती है कि शियावेन मेरा सीनियर है, मैं उसके बिना इनर कोर्ट में कैसे चली जाऊंगी। तो वो मेंटर कहती है कि तुम उसका इंतजार कब तक करोगी? तो वो कहती है कि आप ज्यादा गुस्सा मत हो, शियावेन जल्दी आ जाएगा। तो उसकी मेंटर गुस्से में कहने लगती है कि वो पहले तो दो साल की वेकेशन पर रहा और उसकी वजह से तुम भी अपने कंपटीशन को छोड़ रही हो। तो और वो मेंटर कहने लगती है कि अगर तुम मेरी फेवरेट डिसाइबल नहीं होती तो मैं शियावेन का टॉप ट्वेंटी में से नाम को अलग कर देती।
और वो जुनर पर गुस्सा होने लगती है। तो यूनर कहती है कि वो इस बार बहुत पावरफुल होकर आएगा, वो इनर कोर्ट में ज़रूर जाएगा। फिर जुनर अपने मेंटर को मनाते हुए अपने साथ वहाँ से लेकर चली जाती है। तभी पीछे वाला डिसाइबल शियावेन के नाम को सुनकर बहुत ही गुस्सा होता है और गुस्से में पेड़ को बीच में से तोड़ देता है। तभी हमारा सीन चेंज होता है और हम देखते हैं शियावेन को जो ब्लैक डोमेन के बाहर पहुँच जाता है, जहाँ उसके मास्टर कहते हैं कि तुम अपनी इन पर्पल क्लाउड विंग को छुपा लो, ये बहुत रेयर है, इसके लिए तुम्हें यहाँ लोग मार भी सकते हैं। फिर शियावेन ब्लैक डोमेन की सिटी के बाहर पहुँच जाता है और वो उस सिटी के अंदर जाने लगता है। तभी उसके पैरों में एक तीर आकर गिरता है और एक आवाज़ आती है कि तुम इस ब्लैक डोमेन सिटी में बिना 500 गोल्ड कॉइन दिए अंदर नहीं आ सकते। तो शियावेन उसे 500 गोल्ड कॉइन दे देता है और सिटी के अंदर आने लगता है और अंदर आकर देखता है कि वहाँ चारों और बहुत ही यूनिक ट्रेजर सेल हो रहे हैं। पर उसे तो ब्लैक सील सिटी तक जाने का मैप चाहिए था तो वो उसको ढूँढने के लिए आगे बढ़ने लगता है। तभी हम देखते हैं कुछ सोल्जर जो एक दोमो नाम के सेलर को परेशान कर होते हैं। उसने उनको गोल्डन कॉइन्स भी दे दिए थे यहाँ आने के लिए। फिर भी वो उसको परेशान कर रहे होते हैं। तभी शियावेन वहाँ पहुँच जाता है और उन सोल्जर्स को देखकर वहाँ से जाने लगता है, क्योंकि उसे किसी से फाइट नहीं करनी थी। पर वो सोल्जर्स शियावेन के पास आ जाते हैं और कहते हैं कि तुम हमें देखने में बहुत ही रिच लग रहे हो, तुम्हारे पास जितने भी गोल्डन कॉइन है हमें दे दो तो हम तुम्हें यहाँ से अच्छी तरह लौटने देंगे। तो शियावेन उन्हें मना कर देता है तो वो सोल्जर्स शियावेन को मारने के लिए उस पर अटैक करने लगते हैं। ये देखकर शियावेन अपने एक ही अटैक में सभी को बड़ी आसानी से हरा देता और इसे देखकर वो सेलर बहुत खुश हो जाता है, क्योंकि शियावेन ने अनजाने में उसकी मदद की थी और वो शियावेन से कहता है थी और वो शियावेन से कहता है कि क्या तुम मेरे साथ ब्लैक सील सिटी तक चलना चाहोगे, मैं वहाँ जा रहा हूँ। तो शियावेन के मास्टर कहते हैं कि ये इंसान मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, तुम इसके साथ ब्लैक सील सिटी तक जा सकते हो। और ये कहने के साथ ही आज का हमारा ये पार्ट यहीं पर खत्म हो जाता है।